हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट. तो बच्चे आज की क्लास में हम कुछ जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो प्रैक्टिस करेंगे। मतलब कंसेप्चुअल क्लास है तो ध्यान से समझना है कि चीज़ों को, आपको बिल्कुल रटना नहीं पड़ेगा। जो बच्चा समझ लेगा, पूरी वीडियो देखेगा ढंग से, तो उसके लिए प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही लेंदी है आपके सिलेबस में और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा मार्क्स कवर करवाता है बेटा है। ये चैप्टर आपका बारह से तेरह नंबर में आता है, तो बहुत ही ध्यान से देखना। और ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, अगर ये आ गया तो फिर चैप्टर में आपको प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो पहला एग्जाम्पल है बेटा issue of share at par. At par का क्या मतलब होता है बेटा, ये समझ लीजिए। मान लीजिए हमारे शेयर की फेस वैल्यू कितनी है, टेन रुपी है। शेयर की फेस वैल्यू कितनी है, टेन रुपी है। तो टेन रुपी के शेयर को हमने कितने में दे दिया पब्लिक को, टेन रुपी में ही दे दिया। इसको बोलते हैं एट पार। ठीक है, इसको बोलते हैं एट पार। अब आगे टॉपिक बेटा एट प्रीमियम भी पढ़ेंगे, तो अभी के लिए एट पार, आगे वाला जो टॉपिक नेक्स्ट जो एग्जांपल करेंगे वो एट प्रीमियम का करेंगे, तो इन दोनों में थोड़ा सा आपका डिफरेंस क्लियर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी के लिए सिर्फ इतना आप समझ लीजिए कि जितने की जितने की प्राइस वाला सामान था उतने में ही हमने क्या कर दिया, इसको बेच दिया। उतने में ही क्या कर दिया हमने, इसको बेच दिया, तो उसको बोलते हैं एट पार, मतलब जितने का सामान उतने में बेच दिया। तो देखिए X limited issue ten thousand share, ten thousand issue कर देते हैं, और किस पे, एट पार पे। एक शेयर की वैल्यू कितनी है, दस रुपये, तो वो चार रुपये एप्लीकेशन के साथ मंगा लेते हैं, दो रुपये अलॉटमेंट के साथ मंगा लेते हैं और चार रुपये फर्स्ट कॉल के साथ मंगा लेते हैं। ये प्रीवियस क्लास में मैंने आपको समझाया था कि एप्लीकेशन क्या होता है, अलॉटमेंट क्या होता है और फर्स्ट कॉल क्या होता है। तो जिस बच्चे ने कल की वीडियो बेटा ध्यान से देखी थी उसको तो समझ में आ जाएगा, जिसने नहीं देखी थी पहले वो जाके कल की वीडियो देखे, उसके बाद वो आज की वीडियो समझ पाएगा। ठीक है, तो अब एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको इसको समझाना चाहूँगा, रटना नहीं बिल्कुल भी, समझ जाना। मान लीजिए ये बेटा है क्या, ये है हमारी, ये हमारी कंपनी है, ये हमारी कंपनी है और ये है बेटा पब्लिक, बहुत सारे लोग। तो कंपनी इनको सबको कहती है कि हम शेयर इशू कर रहे हैं, मतलब प्रॉस्पेक्टस इशू कर दिया जो आपने पढ़ा था, हम प्रॉस्पेक्टस इशू कर रहे हैं और आप क्या कर दीजिए, आप हमारे पास एप्लीकेशन भेजिए जिसको भी शेयर परचेज करना है। तो ठीक है, ये सभी इनके साथ क्या करते हैं, कंपनी में अपने अपने एप्लीकेशन भेजते हैं, लेकिन एप्लीकेशन किसके साथ भेजेंगे बेटा? लास्ट वीडियो में बताया था टोकन मनी के साथ, मतलब जो एप्लीकेशन की मनी है उसके साथ ये क्या करेंगे, एप्लीकेशन भेजेंगे। तो ये सभी एप्लीकेशन भेज रहे हैं बेटा कंपनी में, लेकिन किसके साथ भेज रहे हैं? एप्लीकेशन मनी के साथ में, मतलब एप्लीकेशन मनी जो हमारी फोर रुपीज है उसके साथ, ठीक है। तो अब हमारे पास सबसे पहले एंट्री क्या होगी? अब हमारे पास तो पैसा आया, क्योंकि एप्लीकेशन के साथ कंपनी में क्या आएगा, पैसा आएगा, ठीक है। तो दस हज़ार शेयर के लिए चार रुपए के हिसाब से बेटा कितने पैसे आ गए? चालीस हज़ार आ गए कंपनी में, चालीस हज़ार रुपये आ गए। आप देखिए दस हज़ार का शेयर था, एप्लीकेशन के साथ मनी चार है, चार रुपये है, तो दस हज़ार मल्टीप्लाई में चार कर दिया हमने, मतलब हमारे पास कितने पैसे आ गए, चालीस हज़ार रुपये आ गए। तो सबसे पहले एंट्री आप अपने माइंड में मतलब इस पूरी स्टोरी को बैठा लो तो बेटा आपको रटनी नहीं पड़ेंगी एंट्रीज, नहीं तो बहुत सारी एंट्रीज हैं, आप रट के इसको ज़्यादा टाइम तक लर्न मतलब याद नहीं रख सकते, तो आपको समझना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले कंपनी क्या करती है, इनवाइट करती है एप्लीकेशन, और एप्लीकेशन पब्लिक क्या करती है, एप्लीकेशन मनी के साथ कंपनी के पास भेज देती है। तो कंपनी के पास पैसा आता है, तो कंपनी एंट्री कैसे करती है, bank account debit forty thousand है, फोर्टी थाउजेंड मैंने आपको बताया किस तरह से है, दस हज़ार शेयर्स थे और एप्लीकेशन के साथ मनी कितनी मंगाई गई है, चार रुपये मंगाई गई है, तो चालीस रुपये हो गए, ठीक है। और ये मनी आई कहाँ से भाई, शेयर एप्लीकेशन के साथ आई है, सिंपल टू शेयर एप्लीकेशन, तो ये भी फोर्टी थाउजेंड। अब इसकी नरेशन लिख दीजिए, being application money received, application money हम रिसीव करते हैं। उसके तुरंत बाद हम क्या कर देते हैं, इसको एक नए अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं इस मनी को, ठीक है। तो share application account debit forty thousand to share capital account, इसको हम शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो बीइंग एप्लीकेशन मनी ट्रांसफर्ड। तो आपने एक चीज़ देखा होगा बेटा, ये वाला अगर मैं इसको कट कर दूं इस एंट्री को, लेकिन आपको करनी ज़रूर है, मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ ये ये एंट्री मैं कट कर दूं क्योंकि एक बार क्रेडिट हो गई, एक बार डेबिट हो गई, तो बेटा इसका कोई मतलब नहीं है, आपस में क्या हो रही है, कैंसिल हो रही है। तो ये एक तरह का टेम्परेरी अकाउंट है, मतलब टेम्परेरी अकाउंट बेटा जस्ट एंट्री के लिए खोला गया है, ठीक है। तो मैं इसको समझाने के लिए कर रहा हूँ, इसलिए मैंने इसको कट किया। तो अल्टीमेटली आप देखोगे तो यहाँ पे बैंक का और शेयर कैपिटल का ही मतलब है, बाकी सारे अकाउंट आपस में ये कट जाएंगे, डेबिट होंगे, पहले क्रेडिट होंगे फिर डेबिट हो जाएंगे, डेबिट होंगे फिर क्रेडिट हो जाएंगे, तो सारे अकाउंट आपस में कटते चले जाएंगे। लास्ट में बस बैंक और शेयर एप्लीकेशन बचेगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे।
ठीक है, आई थिंक ये आपको समझ आ गया होगा। अब आपको पता है कि अगला स्टेप क्या होता है। जिसने लास्ट वीडियो देखी थी बेटा, उसको ये पता है कि जब कंपनी क्या कर देती है, एप्लीकेशन मनी मंगा लेती है, तो कंपनी सबको शेयर अलॉट करती है, शेयर अलॉट करती है, शेयर अलॉट करती है। ठीक है, फिर काम क्या होता है अलॉटमेंट का। लेकिन अलॉटमेंट के साथ भी कंपनी क्या कहती है, भाई पैसे दो। ठीक है, पैसे कितना दो, दो रुपये दो। पैसे कितने दो, दो रुपये दो। तो कंपनी क्या करेगी, पहले दो रुपये मांगेगी लोगों से अलॉटमेंट के साथ। <clears throat> तो share allotment account debit twenty thousand, twenty thousand कैसे बेटा, दस हज़ार में हमने मल्टीप्लाई कर दिया दो रुपये से, दस हज़ार शेयर हैं, दो रुपये अलॉटमेंट के साथ है, तो दस हज़ार शेयर इशू कर रखे हैं, दो हज़ार अलॉटमेंट के साथ है, तो दस हज़ार मल्टीप्लाई में दो, तो to share capital. Being allotment money due, due का मतलब हम बेटा पैसा मांग रहे हैं, अभी हमें पैसा मिला नहीं है, तो इसलिए हमने एंट्री क्या कर दी, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट, ठीक है, टू शेयर कैपिटल अकाउंट। अब हम मनी मांग रहे हैं तो एंट्री ये करेंगे। अब पब्लिक है भाई, मैंने मान रखा है कि सभी पब्लिक अच्छी है, इसमें सभी कंपनी को पैसा दे देते हैं। जैसे वीडियो में, लास्ट वीडियो में देखा था, कुछ ऐसे भी अप्लीकेंट थे जिन्होंने पैसे नहीं दिए थे कंपनी को, जो सिनेरियर हो गई थी। तो अभी हम मान रहे हैं कि केस हमारा नॉर्मल है, सभी पैसे दे देते हैं। तो बेटा पैसा आया, पैसा आया तो पैसा आया तो क्या करेंगे, बैंक अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे ट्वेंटी थाउजेंड से। और पैसा आया कहाँ से भाई, शेयर अलॉटमेंट से आया। ठीक है, पैसा कहाँ से आया, शेयर अलॉटमेंट से आया। तो इसकी नरेशन क्या लिख दोगे, बीइंग अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड। अब देखिए ये अकाउंट डेबिट हुआ, यहाँ पे क्रेडिट हुआ, कट जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ बचेगा क्या, bank account to share capital, और कुछ नहीं बच रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो ये समझाने के लिए कर रहा हूँ, ये बेटा करना है आपको, एंट्रीज तो होंगी सारी की सारी। अब उसके बाद कंपनी क्या करती है, आपको पता है कि बेटा मैंने बताया था कि आप आराम से बैठ के चाय पी रहे हैं, तो चार पाँच महीने के बाद, ये आप ये मान लीजिए एक महीने के बाद कंपनी की कॉल आती है, पहली कॉल आती है आपके पास कि अभी आपके शेयर के पैसे पूरे नहीं आए हैं, तो आप पूरे पैसे दे दीजिए। तो पूरे पैसे कंपनी की अब मांग रही है आपसे चार रुपये और मांग रही है, क्योंकि दस रुपये का शेयर है, अभी तक आपने छः रुपये दे दिए हैं। ठीक है, तो चार रुपये मांग रही है कंपनी, तो चार रुपये आप क्या कर दीजिए उसको और आपको देने पड़ेंगे। तो कंपनी की कॉल आई, तो कंपनी क्या कर रही है, आपसे पैसे मांग रही है, तो एंट्री क्या करोगे, share first call account debit चालीस हज़ार। चालीस हज़ार कैसे बेटा, दस हज़ार, सॉरी दस हज़ार का शेयर है, दस हज़ार शेयर है और चार रुपये मांग रहे हैं, तो चालीस हज़ार। तो to share capital being Being first call money due, due का मतलब मैंने बताया कि आप पैसे मांग रहे हो, ठीक है। जब पैसे मांगोगे तो इसकी एंट्री इस तरह से कर दोगे। अब यहाँ पे ये ध्यान रखना कि बेटा पहले पैसे मांग रहे हो तभी आपके पास पैसे आ रहे हैं, लेकिन सबसे ऊपर वाली एंट्री में ध्यान रखना कि आपने पैसे मांगे नहीं, आपने सिर्फ एप्लीकेशन के साथ मनी मंगाई है बेटा, और पहले आपको पैसे रिसीव हो गए, उसके बाद आप ट्रांसफ़र करें। लेकिन और जो एंट्रीज हैं उसमें पहले पैसे आप मांग रहे हो तब आपके पास पैसे आ रहे हैं, ठीक है। तो इन दोनों में थोड़ा थोड़ा सा ये इसमें इन दोनों में और फिर इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस यही है। तो फर्स्ट कॉल में आपने ड्यू कर दिया, उसके बाद फिर आपके पास लोगों ने पैसे दे दिए आपको, पैसे आ रहे हैं आ रहे हैं, ठीक है। तो बैंक अकाउंट डेबिट कितना बेटा, फोर्टी थाउजेंड, आगे to share first call account, यहाँ पे भी देखिए सेम अकाउंट है तो आपस में कट जाएगा ये, मैं बता रहा हूँ मतलब इसका टेम्परेरी अकाउंट होता है, ये कट जाता है। तो आपने देखा कि इस तरह से हम क्या कर लेते हैं, इसकी एंट्रीज कर लेते हैं। तो ये बेटा मैंने एट पार का कराया हुआ है, तो एट पार की एंट्री आपको आपके बुक में मिल जाएगी और बहुत सारी एंट्रीज मिल जाएंगी नॉर्मल केस की। तो एग्जांपल वन टू थ्री करके इस तरह से कई सारे क्वेश्चंस आपको आपके बुक में मिल जाएंगे, आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो नेक्स्ट क्लास में बेटा एट प्रीमियम का करेंगे, उसके बाद फिर बेटा ये जो केसेस आते जाएंगे उनको डिस्कस करते चले जाएंगे, थोड़ा थोड़ा पार्ट करेंगे डिस्कस, तो ज़्यादा स्पीड में नहीं चलेंगे, आराम आराम से अपने चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। So thank you for watching the video.